नमस्कार दोस्तों, आप जो यह पौधा देख रहे हैं, यह अपामार्ग का पौधा है। यह बरसात के मौसम में हमारे खेतों, घरों, खलिहानों के आसपास उगाता है। इसे लटजीरा बोलते हैं, उल्टा कांटा बोलते हैं और चिरचिटा भी बोला जाता है, लेकिन इसका सही नाम अपामार्ग है। दोस्तों, इस पौधे का हमारी पशु चिकित्सा में तीन ही बहुत महत्वपूर्ण प्रयोग हैं। तीनों प्रयोगों को मैं आपको बताऊंगा। यदि आप हमारे चैनल पर नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। दोस्तों, यह पौधा लगभग पूरे भारतवर्ष में पाया जाता है और इसकी पहचान के लिए इसके जो कांटे होते हैं वह उल्टे होते हैं और इसके पत्ते गोल होते हैं और नीचे से थोड़ी सफ़ेद सफ़ेद होते हैं। दोस्तों, पहले के समय में जो संत ऋषि थे वह इसके जो कांटों में से बीज निकलते हैं उनकी खीर बना के खाते थे और कई दिनों तक तपस्या करते रहते थे। इसके दानों की खीर इतनी पौष्टिक होती है कि हद से ज़्यादा। दोस्तों, और जो हमारे पशु को यदि पशु जेर नहीं गिराता है तो आप इसकी जड़ को लगभग 40-50 ग्राम ले लें और 500 ग्राम गुड़ में मिला के खिलाएं, इससे आपका पशु जेर गिरा देगा। और दोस्तों, इसका दूसरा प्रयोग यह है कि जब आपके पशु का बच्चा मर जाता है और वह थनों में दूध नहीं उतारता है, तब आपको इसके पंचांग को, पंचांग मतलब जड़, तना, फल, फूल और पत्ते, इन सभी को छोटे-छोटे टुकड़ों में काट के या कैसे भी करके अपने पशु को खिलाना है। इससे आपका पशु नेचुरल तरीके से थनों में दूध उतारेगा। और दोस्तों, इसका तीसरा प्रयोग है, यदि आपके पशु के पाँव में फ्रैक्चर हो जाता है तब आप इसके जो पत्ते रहते हैं उन्हें निकाल लें और इसके फल निकाल लें और उन्हें अच्छी तरह से पीस के उसमें मूंग की दाल मिला लें और जो बबूल के पेड़ की गोंद होती है उसे मिला लें। इन तीनों को आप अपने पशु के पैर में बांध दें, इससे उसकी हड्डी जल्दी जुड़ जाएगी। दोस्तों, वीडियो पसंद आई हो तो किसान भाइयों के साथ शेयर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।